मकर सक्रांती की आप सभी दर्सों को धेर सारी सुबकाम नाएं मकर सक्रांती हिंदुओं का प्रमुक पर्व है क्योंकि इस दिन सुरे उत्तरायन होते हैं और मकर रासी में प्रवेश करते हैं मकर सकरांती से ही रितु परिवर्तन भी होने लगता है इसलिए असनान और दान जैसे पुन्य कारियों का विसेज महत्व है चुकि मकर सकरांती का पर्व अलग-अलग सहरों में अलग-अलग नाम से मिनाया जाता है और मानेता है कि इस दिन दान करने से बाकी दिनों के मुकाबले कई गुना ज़्यादा फलडाई होता है तो इस दिन सुर्य अपने पुतर सनिदेप से मिलते हैं और सुकर का उदैब ही मकर्सक्रान्थी पर ही होता है और इसी वजह से मकर सक्रांती से सभी कारे सुरू हो जाते हैं मकर सक्रांती से ही रितू में परिवर्तन होने लगता है और सरद रितू छीन होने लगती है तो मकर सक्रांती की तारीक को लेकर तोरा कनप्यूजन है चलिए जानते हैं तो हिंदू पंचांग के अनुसार 14 जनवरी को सुरिदेव रात 8 बच कर 24 मिनट पर मकर रासी में प्रवेश करेंगे और 15 जनवरी को उदेया तिथी होगी इसलिए चुकि रात्री के प्रथम पहर में असनान दान धर्म कारे वरजित होते हैं तो 14 जनवरी को नमना कर 15 जनवर सक्रांती उदेया तिथी में मनाना ज्यादा सुब होगा सुब मूर्थ क्या है सुबह 7 बचकर 15 मिनट से 15 जनवरी को 15 जनवरी को साम 5 बचकर 40 मिनट तक मकर सक्रांती का पुन्यकाल है इस अबधी में दान धर्म कारे आप कर सकते हैं बहुत सुबह और साथ ही दोपहर 12 12 मिनट तक अभिजीत मुर्थ रहेगा और दोपहर 12 मिनट से दोपहर 12 बचकर 58 मिनट तक बिजय मुर्थ रहेगा तो इस समय मकर सक्रांती के साथ ही खर्मास भी समाफ्थ हो जाएगा और जैसे ही मकर रासी में वह आएंगे तो तमां सुब मांगली कारे यहां से सुरू हो जैसे साधी विबा, मुंडन संसकार, ग्री प्रवेश जैसे मांगली कारे यहां से सुरू होंगे जो सुरी के धनूरासी में रहने से पूरे एक महिने से तमां मांगली कारे बंद थे क्या दान करे देखिए वैसे तो कहीं कहीं उत्तरायन भी इस परव को कहा जाता है मकर सकरान्ती को और इस दिन गंगाश नान करना, ब्रत कथा दान करना, भगवान सुरी की उपासना करने का विसेश महत्व है और इस दिन किया गया दान, अक्षय पुन्ने फलदाई होता है वैसे सनी देव के निमित प्रकास का दान भी किया जाता है तिल और गुर से बनी मिठाई का बाटना दान करना आम चीजों मेग है पतंग भी इस दिन उड़ाया जाता है और वैसे एक पौरानिक कथा है कि मकर सक्रांती के दिन सुरी देव अपने पुत्र सनी देव के घर जाते है अब चुकि सनी मकर और कुमरासी का स्वामी है तो पितापुत्र के अनोखे मिलन से भी जुड़ा ये पर्व है एक कथा के अनुसार असुरों पर भगवान विश्णू की बिजय के तौर पर भी मकर सक्रांती मिनाए जाती है क्योंकि बताया जाता है कि मकर सक्रांती के दिन भगवान विश्णु ने पृत्वी लोग पर असुरों का संगार कर उनके सिरों को काट कर मंदरा परवत पर गार दिया था और तभी से भगवान विष्णू की इस जीत को मकर सकरान्ती के पर्व के तौर पर मनाया जाने लगा इस दिन कुछ विसेज वस्तूओं का दान किया जाता है खास कर ऐसी 14 वस्तूओं हैं जिनका दान करने से अक्षे पुर्णी की प्राप्ती होती है तो चले जानते हैं बिस्तार से पहला है तिल तिल का दान करना सबसे ज़्यादा सुभ होता है क्योंकि यह सनिदेव का उपाए है और पूरे साल सनिदेव की साड़े साथी ढहिया यहां की महादसा अंतर दसा से भी आपको रहात मिलती है वो आपको परिसान नहीं करते गुड़, गुड़ का दान करना अती सुभ है क्योंकि ये सूरी का उपाय है तो सूरी से सम्मन्द रखता है गुड़ इसका दान करने से आपको सूरी बहतर होता है खिचडी का दान करना इस दिन सबसे ज़्यादा सुभ माना जाता है तो इस दिन आप खिचडी का भी दान कर सकते हैं कंबल एक बात और याद रखिएगा खिचडी जो बनाईएगा उसमें काली उड़द जरूर डालिएगा कंबल का दान करना सुभ होता है ये राहू और सनी का उपाय है घी का दान करने से करियर में सफलता मिलती है और मोक्ष की प्राप्ती होती है ये सुक्र का उपाय है गाय को हरा चारा जरूर खिलाइए ये बुद्ध और सुक्र दोनों का ही बेहतर करने का उपाय है तेल का दान करना इस दिन बहुत ज़्याद कर सकते हैं वैसे है सीधा यानि कि किसी पुजारी को गुड़ा अटा घी नमक शक्कर वेगरह के सकते हो रेवड़ ए नमक नमक का नया पैकेट लाकर भी आप दान कर दें तो इससे सुक्र बहतर होता अनाज पांस तरह के अनाज को दान करने से पुनिभी प्राप्त होता है और हर गरह की जो अनुकूलता है वो प्राप्त होती है नए वस्त्र आप जरुदमंद गरीब लोगों को नए वस्त्र या उनी कंबल वेगरे दान कर सकते हैं तो मकर सकरांती के पावन अफसर पर गाई को ऐसा क्या खिलाएं कि जीवन में सुक सम्रिद्धी मान समान यस धन दौलत सब बढ़ता चला जाए देखिए मकर सकरांती के दिन वैसे तो खिचडी खाने की परंपरा है बहुत पुराने समय से और मूंग के दाल सी बनी खिचडी खाने की ज्यादा बिधान है हलां कि काली उड़त के भी खिचडी खाये जाते हैं और खिचडी आप जैसे की काली उड़त थोड़ा सा एवाइड करना चाहिए क्योंकि बॉड़ी में पेन होता है उसको ज्यादा खाने से इसलिए आप गया को जरूर खेळाए और इस ञीव खा रही हो तो थो एक दाना कम से कम गय के मुख में लगेन है उसको यह शहार लेकर घर आजए और उससी चे से मोख्ष को प्राप्त कर सके तो मकर सकरांती के दिन आप दान भी करेंगे और गाई को आपने खिचड़ी खिलाए इसका मिहमा बहुत है वैसे तो आप के माल लेते हैं अब आपके लिए संभव नहीं है खिचड़ी खिलाना तब आप चाहें तो काला तिल और गुड रोटी पर रखकर भी खिला दें हलांकि इस दिन खिचड़ी खाने की प्रिम्परा है इसलिए खिचड़ी ही खिलाई जाती है नहीं कुछ तोहरा का चारा ही खिला दें कहने का तात पर यह गाय को जरूर खिलाएं जो आपसे बन पड़े वही खिलाएं लेकिन अगर जिस नियम के बारे में हमने आपको बताया उस नीयम को आफ फोलो करते हैं यकीन मांडिये अन्य साल के पिक्चा ये साल जादा धन से आपका घर भरा रहेगा एक खास बात देखिए मकर सक्रांती के दिन तिल के तेल की माली चरूर करना चाहिए और मकर सक्रांती के दिन तिल का उप्टल कर नहाते हैं तो सरीर कांती मान बनता है और ब्यक्तित्व में निखार आता है अगर पवित्र नदी सरोवर में अश्नान करते हैं यह सबसे ज्यादा सुमाना जाता है अगर पवित्र नदी यसकि काला तिल करने खुन है कर 것을 भीधान खाने का भीधान है लेकिन भूल कर भी किसी का तिल मत क्ळामँ और ना किसी का मैं लेगा हद़ाता इस होो जासाध यहिएdir इस दिन पर अगर किसी का लेते हैं तो आप कुछ उसके बदले में गिप्ट दे या कुछ पैसे दे क्योंकि कहा जाता है कि तिल एक ऐसी वस्तू है जो तिल तिल करके उतारना पड़ता है यानि यह कर्ज बहुत लंबा चलता है इसलिए ऐसा कर्ज मतले तिल का मतलब होता है क अब बतन जो एक दान कीजिएग Also प्लास्तिक के बड़तन या किसी तरह के सामान मत कीजिएगा ज्रू का दान कििसी वहकती बिशेश को भी मत दो लिखू नहीं मिलेंगे अगर आपको ज्रू का दान करना भी हो तो अगरन खाया हुआ अन का दान का खास महत्व है लेकिन तिल का दान जरूर करें पर किसी और का तिल मत खाईएगा हाँ उसके बदले कुछ देख तो इस बात का धियान रखिएगा क्योंकि कि किसी दूसरे का तिल खाने से तिल तिल कर्ज बढ़ता है तो अभी तक आप नहीं खाया है और गाय को छुकर प्रणाम करें और अपने मन की कोई कामना है कोई परिशानी है तो जरूर कह दें फिलाल आपसे भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमिंट में हर हर महादेव जरूर लिखें धन्यूर्